नमस्कार, आज हम excel sheet में एक ऑप्शन डिस्कस करेंगे कि अगर हमारी कंप्लीट excel sheet की जगह हमें अपने शीट में कुछ सिलेक्टिव कंटेंट का ही PDF बनाना हो तो उसके लिए क्या ऑप्शन है। एक तो स्ट्रेट फॉरवर्ड ऑप्शन ये है कि हम जो जनरल है कि जो कंटेंट हम चाहते हैं उसको कॉपी करें और किसी नए excel sheet में ले लें और फिर उसको PDF में कन्वर्ट कर लें। लेकिन हम ऐसा ना करते हुए हमारे पास कोई ऐसा ऑप्शन हो कि हमारी एग्जिस्टिंग शीट में ही हम सिलेक्ट करें अपने कंटेंट को और PDF में कन्वर्ट कर लें, उस ऑप्शन को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। आ, उससे पहले हमने आ, पहले एक आ, वीडियो और बनाया था। उस वीडियो में हमने ये डिस्कस किया था कि कैसे मल्टीपल शीट से सिंगल PDF बना लें या एक सिंगल शीट को PDF में कैसे कन्वर्ट कर लें। उस वीडियो का भी लिंक मैं इस वीडियो के डिटेल्स में दे दूंगा ताकि जिन्होंने वो ना ऑप्शन देखा हो तो वो देख सकें। और उसके अलावा अब हम अपने इस कंटेंट पे आते हैं। इस excel sheet में मैंने बहुत ही मिनिमम कॉलम्स रखे हुए हैं, एक जनरल जानकारी, रैंडम नाम रख लिए हैं ए बी सी डी, और इसी तरह ऑर्गेनाइजेशन का नाम कुछ एम एन ओ करके रख लिया है रैंडम। अब मान लीजिए ऐसा केस हो कि मेरी इस excel sheet में मैं ये कंप्लीट शीट को PDF में कन्वर्ट नहीं करना चाहता, मैं जस्ट चाहता हूँ कि मान लीजिए मैं चाहता हूँ कि सिर्फ नेम और डेजिग्नेशन ही जो है वो कॉपी हो नेक्स्ट PDF में। तो उसके लिए तो हमारा जो कंटेंट है, हमारा मैंने जो कंटेंट हम चाह रहे हैं PDF में कन्वर्ट करना उसको सिलेक्ट कर लेते हैं। चलिए मैं हेडर के भी ले लेता हूँ और ये नाम और उनका डेजिग्नेशन ले लेता हूँ। उसके बाद हमें क्या करना है, हमारे पास इस ऑप्शन में जाना है और नीचे आएंगे आप इधर पर, तो एज अ सेव एज में आपको PDF और एक्सपीएस, हो सकता है आपके में ये PDF और एक्सपीएस ना दिखाई दे रहा हो फिलहाल, तो वो कैसे एक्टिवेट करना है PDF वाला ये भी मैंने एक वीडियो में पहले बताया हुआ है, उसकी भी लिंक जो है मैं नीचे वीडियो में दे दूंगा। संभवतः वो excel वाला मल्टीपल excel वाले शीट में है वो ऑप्शन। तो चलिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ PDF और एक्सपीएस में, तो ये PDF की तरह सेव हो रहा है। यहाँ पर इस स्क्रीन में PDF की तरह तो सेव हो रहा है, लेकिन वो क्या होगा अभी इस सिचुएशन में अगर मैं इसको डायरेक्टली सेव कर दूंगा तो ये पूरी शीट सेव हो जाएगी, ये जो सिलेक्ट किया हुआ कंटेंट है वो सेव, वो सिर्फ सिलेक्ट नहीं होगा। तो उसके लिए क्या करना है, हमें इस ऑप्शंस पे आना है। यहाँ जब आप क्लिक करेंगे तो जो विंडो पॉपअप होगी, यानी ये जो आपके सामने स्क्रीन आई है, इसमें देखिए अभी एक्टिव शीट सिलेक्ट है। अगर यहाँ एंटायर वर्कबुक ले लूँगा तो पूरी कंप्लीट शीट्स में जितने भी पेजेस शीट्स में है वो सारे कन्वर्ट हो जाएंगे, लेकिन हमें जो चाहिए वो चाहिए सिलेक्टिव कंटेंट। तो हम सिलेक्शन वाले पे मैं क्लिक कर दूंगा और फिर ओके बटन पे क्लिक कर दूंगा। फिर हमें आना है और अपने नीचे पब्लिश वाले बटन पर क्लिक करना है। तो ये मैंने पब्लिश बटन पे क्लिक कर दिया है और अब ये देखिए पॉपअप होके आ गई आपकी जो PDF नई बनी है, वो सिर्फ वही कंटेंट इसमें शो हो रहा है जो आपने सिलेक्ट किया था। मुझे आशा है कि ये वीडियो आपको कभी हेल्प करेगा। इसी आशा के साथ इस वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।